हेलो दोस्तों, आज हम उपयोजित लेखन के अंतर्गत हिंदी में जो पत्र लेखन हमें करना पड़ता है उसके बारे में कुछ ज़्यादा बातें करेंगे। हिंदी के प्रश्न पत्र में पत्र जो आता है तो उसमें हमें पत्र पाने वाले और लिखने वाले का नाम, पता, विषय जो भी है वो दिया जाता है और उन्हीं के आधार हमें पत्र लिखना ज़रूरी होता है। तो अब पत्र लेखन हम हम जब करते हैं तो पत्र लेखन करते वक्त हमें कुछ बातें ध्यान में रखनी ज़रूरी है। अपने विचार भावों को शब्द के द्वारा हम अपेक्षित व्यक्ति तक पत्र द्वारा पहुँचा दे सकते हैं। पत्र लेखन की आवश्यकता आज कम महसूस होने लगी है, लेकिन पत्र लेखन भी एक कला है। कम शब्दों में प्रभावी ढंग से अपने विचार पहुँचाने का वह एक अच्छा माध्यम है। आज आधुनिक तंत्रज्ञान विज्ञान के युग में पत्र लिखने की आवश्यकता कम होती जा रही है, इसलिए अब नई तकनीक के अनुसार पत्र लेखन में परिवर्तन किया गया है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हमें अगर औपचारिक या अनौपचारिक जो भी पत्र लिखना है तो उसमें हमें ईमेल आईडी देनी ही पड़ती है, बराबर है। तो इस प्रकार से हमने अब ये नई तकनीक के अनुसार थोड़ा बहुत परिवर्तन कर लिया है। पत्र लेखन के मुख्य दो प्रकार है, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। जो औपचारिक पत्र है वो कैसे लिखे जाते हैं ये हम पहले देखेंगे। औपचारिक पत्र के अंतर्गत व्यावसायिक, कार्यालयीन या आवेदन पत्र आदि पत्र लिखे जाते हैं। ये पत्र लिखते वक्त हमें कौन सी बातें हैं जो ध्यान में रखनी है। ये पत्र लिखते वक्त ऊपर, सबसे ऊपर बाएं किनारे पर हमें दिनांक और उसके बाद हमें अपना स्थान लिखना है। प्रायः प्रश्न पत्रिका में पता दिया जाता है, इसलिए विद्यार्थी को वही पता लिखना चाहिए। परीक्षार्थी पत्र में अपना पता न लिखे। जो भी पता हमें प्रश्न पत्रिका में दिया है दिनांक के बाद हमें वही पता लिखना है। उसके बाद हम लिखेंगे प्रति या सेवा में, कुछ भी चल सकता है, प्रति या सेवा में, और उसके बाद हमें कॉमा निकालना है, प्रति कॉमा या सेवा में कॉमा, ठीक है। कार्यालयीन पत्रों में सेवा में लिखकर जिसे पत्र लिखा जाता हो उसका नाम निर्देश और पता लिखा जाता है। यानी जो भी पता है वो हमें वहाँ पे दिया हुआ रहता है, तो हमें वही पता या जो पद दिया है, प्राप्तकर्ता का पद है, जैसे माननीय, श्रीमान, ये जो है तो कभी कभार आदरणीय भी आ जाता है। तो ये जो है हमें वो लिखना है प्राप्तकर्ता का पद, और उस पद के नीचे जो भी पता उन्होंने दिया हुआ है प्रश्न पत्रिका में, वही पता हमें लिखना है। अब ये हो जाने के बाद एक लाइन हमें छोड़ देनी है, उसके नीचे आएगा विषय या संदर्भ। अब ये क्या है, विषय या संदर्भ क्या होता है? तो इसमें हमें पत्र का हेतु स्पष्ट किया करना पड़ता है कि किस हेतु से हम ये पत्र लिख रहे हैं। ठीक है, यानी कार्यालयीन पत्र में कैसा रहता है कि ये पत्र जो है वो कार्यालय में जाते हैं, तो कार्यालय में बहुत सारे पत्र काम के लिए आते हैं, किसी किसी का कुछ काम रहता है और उसके अनुसार वहाँ पे बहुत सारे पत्र आते हैं। तो अगर पत्र पढ़ना है तो जैसे ही हम ऊपर विषय दे देंगे या फिर संदर्भ दे देंगे तो जो भी पढ़ने वाला आदमी है, व्यक्ति है, उसको वो पत्र पढ़ने में आसानी हो जाती है। इसके लिए ये विषय लिखना ज़रूरी है। और ये विषय भी कैसे लिखने हैं, तो बहुत शॉर्ट में लिखने हैं। कैसे, देखो थोड़े बहुत मैं एग्जाम्पल्स दे देती हूँ। विषय सात दिनों की छुट्टी की अनुमति के लिए, या फिर आएगा विषय बीमारी के संदर्भ संबंध में सूचना, गरीब विद्यार्थी सहायक मंडल से पुस्तक पाने के लिए प्रार्थना पत्र, लिपिक की नौकरी के लिए प्रार्थना पत्र। ये कैसे शॉर्ट में लिखा है, इस तरह से बहुत ही शॉर्ट में, लेकिन जिससे हमें मालूम हो चले कि क्या है ये पत्र में, क्या लिखा हुआ है, किसके लिए ये पत्र है। इस टाइप से हमें ये विषय या संदर्भ लिखना ज़रूरी है, जिसमें पत्र का हेतु स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए या स्पष्ट रूप से किया जाता है। उसके बाद हमें एक लाइन वापस छोड़ देनी है और हमें आए नीचे पत्र की प्रस्तुति करनी है, यानी जो मेन हमारा पत्र है वो यहाँ से शुरू हो जाएगा। उसको आ, कलेवर या पूरा पत्र जो है वो भी बोलते हैं। ठीक है, तो हमें ये जो प्रस्तुति करनी है तो जो व्यावसायिक पत्र है उसमें हमें मूल विषय को भली भांति समझकर आवश्यकता के अनुसार उस पत्र में चर्चा करनी है। दो या तीन पैराग्राफ में शॉर्ट में व्यावसायिक तरीके से व्यावसायिक भाषा में हमें ये पत्र लिखना ज़रूरी है। इसमें कोई भी घरेलू संदर्भ नहीं आएगा, घरेलू भाषा में ये पत्र हम नहीं लिखेंगे। ये प्रस्तुति हो जाने के बाद पत्र समाप्त करते समय बाईं ओर पत्र भेजने वाले का नाम, जो कि हमें प्रश्न पत्रिका में दिया हुआ रहता है, उसके नीचे वो भेजने वाले का पता और उसके नीचे ईमेल आईडी देना ज़रूरी है। समझ लो अगर प्रश्न पत्रिका में उन्होंने हमें ईमेल आईडी नहीं दिया है तो भी हमें ईमेल आईडी तैयार करके वहाँ लिखना ज़रूरी है। ठीक है, उसको मार्क्स है, ईमेल आईडी लिखना ही है। ये सब हो जाने के बाद हमारा पत्र ख़त्म हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। ऊपर लिखी बातें बाईं ओर से शुरू होती है। सब बातें ऊपर से दिनांक से लेकर हमें पत्र समाप्त जहाँ पे हम ईमेल आईडी नीचे सबसे नीचे लिखते हैं वहाँ तक सब जो बातें हैं ये वो हमें बाईं ओर ही लिखनी है। और अंत में लिफाफा नहीं होता, लिफाफा नहीं लिख निकालना है। ठीक है, ये सब हो जाएगा औपचारिक पत्र के लिए यानी बिजनेस लेटर के लिए। दूसरा जो पत्र का भाग है या हम दूसरा जो पत्र हमें लिखने के लिए आता है वो होता है अनौपचारिक पत्र। क्या होता है अनौपचारिक पत्र? तो रिश्तेदार, मित्र, आत्मीय व्यक्ति, इनको इस प्रकार का पत्र लिखा जाता है। क्या क्या बातें हमें आवश्यक बातें कौन कौन सी है जो हमें ध्यान में रखनी है? तो रिश्तों के अनुसार आदर के साथ हमें संबोधन करना चाहिए। यानी विद्यार्थी जिसे पत्र लिखना चाहता है उसके संबंध विशेष के अनुसार उसे वहाँ पे लिखना है। जैसे कि पूज्य पिताजी, आदरणीय गुरुजी, प्रिय मित्र, चिरंजीव अशोक या आशा जो भी है आदि। तो इस प्रकार से हमें वहाँ पे आदर के साथ संबोधन करना है। उसके बाद जिसको पत्र लिखना है उसका कुशल क्षेम हमें पूछना है, क्योंकि ये घरेलू टाइप का पत्र है तो यहाँ पे हम पूछ सकते हैं आप कैसे हो, आपकी तबीयत कैसी है, घर में सब कैसा है, है ना। तो ये कुशल क्षेम हम वहाँ पे पूछ सकते हैं और वो हमें पूछना ज़रूरी है।
इसके बाद हमें प्रभावी शब्दों में विषय विवेचन, जो विषय हमें दिया हुआ है उसका विवेचन करना है। ध्यान में रखें, अनौपचारिक पत्र लिखते वक्त हमें, जैसे हमने बिजनेस लेटर में या औपचारिक पत्र में विषय करके शॉर्ट में विषय लिखा था, वैसा हमें नहीं लिखना। अनौपचारिक पत्र घरेलू रहता है, वहाँ पे विषय लिखने की ज़रूरत नहीं रहती। इसलिए जैसे ही हम ऊपर संबोधन दे देंगे, आदरणीय पिताजी, प्रिय मित्र या फिर पूज्य माताश्री, जो भी हम लिखेंगे, कॉमा निकालेंगे और उसके बाद हमारा मुख्य पत्र वहीं से शुरू होगा, हमें अलग से विषय नहीं लिखना है। तो हमें जो नीचे मुख्य प्रस्तुति करनी है पत्र की, वो बहुत प्रभावी शब्दों में होनी चाहिए। जो विषय हमें दिया गया है उसके बारे में हमें लिखना ज़रूरी है। विषय अगर जो है वो हमने वो छोड़ के बाकी ही बातें सब करने शुरू कर दिए, घरेलू मामला है इसके लिए, तो ये अच्छा नहीं रहेगा, ये बराबर नहीं रहेगा। जो भी हमें विषय दिया हुआ है उसके अनुसार ही, लेकिन घरेलू शब्दों में हमें ये पत्र लिखना है। समापन करते समय बाईं ओर पत्र भेजने वाले का नाम, जो कि हमें प्रश्न पत्रिका में दिया हुआ रहता है, तथा पता लिखना ज़रूरी है और ईमेल आईडी भी लिखना ज़रूरी है। तो औपचारिक पत्र हो या अनौपचारिक पत्र हो, हमें ये जो समाप्ति है वो समाप्ति में हमें ईमेल आईडी लिखना ज़रूरी है। तो हम जब अनौपचारिक पत्र लिखेंगे तो कौन सी बातें ध्यान में रखेंगे? बाईं ओर ऊपर दिनांक, उसके नीचे संबोधन यानी प्रिय मित्र, पूज्य पिताजी, आदरणीय माताजी। उसके बाद हमें अभिवादन लिखना है। अभिवादन यानी हमें वहाँ लिखना है जैसे सादर प्रणाम, सादर नमस्कार, सस्नेह नमस्ते, शुभाशीर्वाद आदि संबोधन और अभिवादन इस प्रकार हम लिखते हैं। अभिवादन के बाद हमें पत्र का प्रारंभ करना है, जो कि दो या तीन पैराग्राफ बहुत हो गए, उसी में हमें वो पत्र पूरा करना है, जो कि घरेलू भाषा में होगा। उसमें हम विषय का विवेचन भी करेंगे, जो भी विषय हमें दिया हुआ है प्रश्न पत्रिका में। और पत्र समाप्ति के वक्त नीचे बाईं ओर हमें लिखना है तुम्हारा या तुम्हारी, जो भी है वो एक ही लिखना है कुछ तो तुम्हारा या तुम्हारी। उसके बाद नाम आएगा नीचे, नाम के बाद जो भी पता दिया हुआ है वो पता आएगा।
स्थल आएगा और उसके नीचे ईमेल आईडी आएगा। जब तक हम ईमेल आईडी नहीं लिखते तब तक हमारा पत्र समाप्त नहीं होगा, ये ध्यान में रखना है। ठीक है, तो आज हमने औपचारिक और अनौपचारिक पत्र किस प्रकार से लिखते हैं और ये लिखते वक्त कौन सी बातें ध्यान में रखनी है, इसका विवेचन किया है। इसके बाद के जो videos है उसमें हम ये सोदाहरण दे देंगे कि औपचारिक पत्र अगर कोई आता है तो हम कैसे लिखेंगे या अनौपचारिक पत्र अगर हमें आता है तो कैसे लिखेंगे। So stay tuned, bye.